रोट पर चलती हुग अगर आपको एक बड़े साइच का टायर मिल जाए तो उसे उठा कर सबसे पहले घर पे लाना है। इसके बाद गोल साइच की लकडी की बोट को स्कूर पर रख कर इन कोनों पर इस जैसे स्कूरू को एक एक करके मसीन से फिट करना है। इसकूरू फिट करने की बाद बीच में थोड़ा से गलू लगाना है और फिर इस मोटिसाइच की रस्टी को गलू की हेल्ट से इसके उपर चिपकाना शुरू करना है। टायर को रस्टी से पूरी तरह कवर करने में आपको दो घंटे तो लगी जाएंगे। फोटो में कौन सा जानबर है अगर पेचान गए हो तो एक लाइक कर दो। कलर करने की बाद टायर से बनी इतनी सुन्दर टेविल आपको पूरे मार्केट में कहीं नहीं मिलेगी।